नमस्कार दोस्तों, मैं बसंत उत्सव क्लासेस पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज आप पढ़ने जा रहे हैं इतिहास, इतिहास का सामान्य परिचय। साथियों, आज से इतिहास की क्लासेस आपको निरंतर मिलने वाली और सभी सब्जेक्ट की क्लासेस आपको अवेलेबल होगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं, समझते हैं। आज पहला इतिहास के आपका ये चैप्टर देखने को मिलेगा। ठीक है, हम पढ़ेंगे इतिहास का स्रोत, कार्बन सी चौदह क्या होता है और इतिहास की परिभाषा क्या है, इसको समझते हैं। चलिए, तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। इतिहास को समझने से पहले हमें ये समझना ज़रूरी है, अगर आप यूपीएससी mppsc की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए। चलिए, ऐतिहासिक स्रोत हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम चलते हैं परिभाषा पर, ठीक है, कि इतिहास की परिभाषा क्या है। तो साथियों, सामान्य से शाब्दिक अर्थ क्या होता है कि वह घटनाएं जो घटित हो चुकी हैं उनके बारे में जो क्रमबद्ध विवरण होता है वही इतिहास होता है। ठीक है, तो समझते हैं उसमें क्या क्या आ गई। जैसे कि कोई आ, सामाजिक सामाजिक एवं किसी देश, सामाजिक किसी देश की विशिष्ट की विशिष्ट घटनाओं घटनाओं का कालक्रमिक कालक्रमिक विवरण कालक्रमिक विवरण क्या है, विवरण इतिहास है। ये सामान्य से इसकी परिभाषा हो गई है। एक नज़र में इसको याद रखिएगा आप कि सामाजिक किसी देश की आर्थिक हो, सामाजिक हो, विशिष्ट घटनाएं जिनका कालक्रमिक विवरण अगर हमें दिया जाता है तो वह इतिहास है। ठीक है, तो उसको क्या कहा जाता है, इतिहास कहा जाता है। ठीक है, अब इतिहास के स्रोत पे चलते हैं। इतिहास का स्रोत मतलब हमको इतिहास की जानकारी कहाँ कहाँ से मिलती है। ठीक है, तो देखिए कहाँ कहाँ से मिलती है। एक तो जो प्राचीन सिक्के मिले हमको, सिक्कों से मिलती है। ठीक है, अभिलेख, अभिलेखों से, इसके अलावा टीलों की खुदाई खुदाई से, इसके अलावा इसके अलावा बर्तन बर्तन से भी हमें इतिहास की जानकारी मिलती है। इसके बाद ग्रंथों से ग्रंथों से भी हमको इतिहास की जानकारी मिलती है। तो साथियों, ये समझिए कि इतिहास के स्रोत क्या हैं, हमें इतिहास की जानकारियाँ कहाँ कहाँ से मिलती हैं, इनको आगे हम विस्तृत समझेंगे। ठीक है, अभी इन कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए। इसके अलावा जो भूमि भवन है, ठीक है, भवन से भी इसकी जानकारियाँ मिलती हैं। इसके अलावा इतिहास की जानकारी हमें कहाँ से मिलती है, जो मूर्तियाँ हमें मिली हैं, जो खुदाई के दौरान मूर्तियाँ मिलती हैं उनसे भी इतिहास का पता विशेषज्ञों द्वारा लगाया जाता है। इसके अलावा <coughs> दो जो प्राचीन वस्तुएं हमें मिली हैं उन वस्तुओं की आयु कैसे निर्धारित करते हैं ये भी समझना बहुत ज़रूरी है। तो इसको कार्बन चौदह कार्बन चौदह इसी से उनकी आयु निर्धारित की जाती है। हर सजीव में कार्बन चौदह होता है, ठीक है, कार्बन चौदह तत्व होता है जो कि निरंतर इसका ह्रास होता है, निरंतर ये कम होता जाता है, ठीक है। तो इसकी मात्रा को देखते हुए हड्डी परीक्षण होता है, कोई प्राचीन हड्डी कंकाल मिला तो उसका परीक्षण किया जाता है कार्बन डेटिंग से, ठीक है। तो चलिए अब कार्बन डेटिंग को समझ लेते हैं, ठीक है। तो समझिए, कार्बन चौदह एक ऐसी विधि है, एक एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा जिसके द्वारा किसी वस्तु वस्तु की आयु का पता लगाया जाता है, वस्तु की आयु का या आयु को निर्धारित किया जाता है, निर्धारित किया जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है साथियों, कार्बन चौदह क्या है, इसमें रेडियो एक्टिव पदार्थ होते हैं सी चौदह में, ठीक है, या फिर इसको क्या बोलते हैं, कार्बन चौदह डेटिंग, ठीक है, क्या बोलते हैं, कार्बन चौदह डेटिंग बोलते हैं, ठीक है, यानी डेट निर्धारित की जाती है। सी चौदह में क्या होता है, रेडियो रेडियो एक्टिव समस्थानिक पदार्थ होते हैं या समस्थानिक आइसोटोप होते हैं। क्या होते हैं, आइसोटोप होते हैं जो सभी सजीवों में पाए जाते हैं, जो सभी सजीवों में पाए जाते हैं, सजीवों में, सभी सजीवों में पाए जाते हैं। तो साथियों इस चीज़ को समझ लीजिए, कार्बन चौदह आपने बहुत बार पढ़ा होगा, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट क्या है, सभी सजीवों में रेडियो एक्टिव समस्थानिक आइसोटोप होता है, ठीक है, जो निरंतर कम होता चला जाता है आयु के साथ, तो उसी आधार पर उनकी आयु निर्धारित की जाती है कि यह मिला गया अवशेष कितने वर्ष पुराना होता है या है, ठीक है। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको समझिए कि सी चौदह से राजस्थान राजस्थान एवं एक और स्थान है राजस्थान और कश्मीर, राजस्थान और कश्मीर में कृषि के साक्ष्य मिले, तो वो भी काहे से पता लगाया, सी चौदह से लगाया। और कृषि के साक्ष्य यहाँ पे कितने वर्ष पुराने बताए गए हैं कृषि के साक्ष्य, ये समझिए ज़रा, सामान्य से कॉन्सेप्ट है कि साक्ष्य लगभग सात हजार से छः हजार ईसा पूर्व, ईसा पूर्व बताया गया है।
अब साथियों ईसा पूर्व होता क्या है, यानी ईसा मसीह का जो जन्म हुआ था उससे भी सात से छः वर्ष पहले की कृषि के साक्ष्य कहाँ मिले? राजस्थान और जम्मू कश्मीर में, यहाँ पे उसके साक्ष्य मिले हैं, जो कि कार्बन चौदह से इसका पता लगाया। तो साथियों ये सामान्य सा कॉन्सेप्ट है इतिहास की परिभाषा। कोई भी सामाजिक घटना, ठीक है, किसी व्यक्ति, समाज या किसी देश से संबंधित, ठीक है, इसमें व्यक्ति भी हम जोड़ सकते हैं क्योंकि व्यक्ति की भी संबंधित घटनाओं का भी इसमें विवरण होता है। व्यक्ति, सामाजिक या किसी देश की घटनाओं का कालक्रमिक विवरण क्या कहलाता है? इतिहास कहलाता है, ठीक है। इसके अलावा इसके स्रोत क्या है? हमें सिक्कों से इतिहास प्राप्त होता है, अभिलेखों से, टीलों से। टीले क्या होते हैं कि जो समतल भूमि से उभरा हुआ हिस्सा होता है उसके अंदर जो खदानों खोदी जाती है उसमें जो अवशेष मिलते हैं, भवन के अवशेष मिलते हैं, वो सभी टीले कहलाते हैं, है ना। उसके बाद पुराने जो बर्तन मिले हैं उनसे भी पता लगाया जाता है कि संस्कृति कैसी थी, जैसे हड़प्पा सभ्यता है, है ना, मोहनजोदड़ो, ये जो स्थान है जो कि सिंधु नदी के किनारे है, इनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। तो ये यहाँ से हमको इतिहास का पता करें। नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में और हम आगे पढ़ने वाले हैं इनके बारे में कि सिक्के क्या है, किस प्रकार से होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, इनके क्या-क्या प्रकार होते हैं, बहुत डिटेल में हम पढ़ने वाले हैं, जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। बहुत-बहुत धन्यवाद।